ओके, चलो हेडिंग लगाओ, deferred increasing decreasing annuity, deferred increasing decreasing annuity. ठीक है, तो लेवल एन्युटी के बाद में ध्यान से सुनना। अब जैसे सबसे पहले इसके अंदर सब हेडिंग लगाओ, deferred annuity, deferred annuity, deferred annuity. अब आज हम लोग को क्या पढ़ना है? आज हम लोग पढ़ेंगे कि एन्युटी अगर मान लो एक सर्टेन अमाउंट से बढ़ रहा है, फॉर एग्जाम्पल ये डेफर्ड नहीं है, मैं बता रहा हूं बस खाली। फॉर एग्जाम्पल ऐसा समझो पहला पेमेंट 100 का है, फिर 150 का है, फिर 200 का है, फिर 250 का है, फिर 300 का है। तो अगर एक सर्टेन अमाउंट से बढ़ रहा है या फिर अगर एक सर्टेन अमाउंट से गिर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे? ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं simple increase simple decrease annuity, simple increase simple decrease annuity. ठीक है, अब अगर मानो एक कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा है, रेट मतलब पहला पेमेंट तुम्हारा होगा 100 का, फिर होगा 100 इंटू 1.04 का, माने हर पेमेंट 4% से बढ़ रहा है या फिर एक सर्टेन परसेंटेज या फिर रेट से बढ़ रहा है, तो इसको बोलते हैं compound increasing annuity. Deferred increasing decreasing क्यों बोला, सॉरी डेफर्ड इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग क्यों बोला? जैसे ये जो सिंपल इंक्रीज हुआ ना, अब ऐसा ही एक केस हो सकता है जिसमें एन्युटी ऐसा हो 1000, 900, 800, 700, 600, तो ये क्या हो गया? Simple decrease, simple decrease, simple increase, simple decrease. तो सिंपल इंक्रीज डिक्रीज का मतलब एक कांस्टेंट अमाउंट से बढ़ना घटना, कुछ मत लिखो। कंपाउंड इंक्रीज डिक्रीज का मतलब एक रेट से बढ़ना, एक रेट से बढ़ना। ऐसा एग्जांपल लेगा, फॉर एग्जांपल मेडिकल इन्फ्लेशन, ठीक है, मेडिकल इन्फ्लेशन। तो मान लो आज अगर हम दवाई पानी का खर्चा देखते हैं तो मेरा महीने का 10,000 रुपया लगता है, ठीक एक साल बाद मेरा वही 10,000 4% या फिर 5% से बढ़ जाता है ना, दवाई का दाम सेम थोड़ी रहता है। मेरे को 20 साल में मेरा कितना मेडिकल एक्सपेंसेस होगा उन सबका प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? मैंने basically we are moving to a more realistic case, we are moving to a more realistic case. एक और क्या है, डेफर्ड एन्युटी। देखो डेफर्ड इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग एन्युटी में तीन पार्ट है। सबसे पहले जो हम लोग पढ़ेंगे उसका नाम है डेफर्ड एन्युटी। अब हेडिंग लगाओ डेफर्ड एन्युटी।
तो डेफर्ड एनुइटी में क्या करते हैं, ध्यान से सुनना। डेफर्ड एनुइटी है तो हम लोग नॉर्मली क्या सीखे, अरियर सीखे, एडवांस सीखे। अरियर का मतलब क्या होता है, जब पेमेंट एक साल बाद होगा। एडवांस का मतलब क्या होता है, जब पेमेंट उसी समय होगा, राइट। मतलब मान लो टाइम जीरो से स्टार्ट होगा और हर साल के एडवांस पे पेमेंट होते चलेगा, because time zero is the beginning of the first year and time one is the end of the first year. तो अगर अरियर बोलेगा तो एंड में, एडवांस बोलेगा तो स्टार्ट में, ठीक है। अरियर बोलेगा तो एंड में, एडवांस बोलेगा तो स्टार्ट में। अब यहां पर क्या होगा, डेफर्ड में क्या होगा, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद एनुइटी स्टार्ट होगा, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं तुम लोग को ये बोलता हूं, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल लेते हैं, ये टाइमलाइन बनाते हैं, ये जीरो है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है और ये टेन है। तो बोलता है टाइम फाइव पे पहला पेमेंट होगा और टाइम टेन पे लास्ट पेमेंट होगा। तो टोटल नंबर ऑफ पेमेंट्स कितना हुआ, छह, क्योंकि टाइम फाइव पे पेमेंट हो रहा है, छह सात आठ नौ दस और टाइम फाइव, तो टोटल नंबर ऑफ पेमेंट कितना हुआ, छह। टोटल नंबर ऑफ पेमेंट कितना हुआ, छह, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ पेमेंट छह हुआ। अब एक बात सुनो, अगर टोटल नंबर ऑफ पेमेंट छह है तो पहला पेमेंट तो टाइम जीरो पे या फिर वन पे हो नहीं रहे। अगर पहला पेमेंट टाइम जीरो पे होता या फिर मान लो टाइम वन पे होता तो उसको हम लोग बोलते इमीडिएट एनुइटी। इमीडिएट मतलब डेफर्ड नहीं है, समझना। अगर जब से मान लो एक होता है इमीडिएटली मतलब टाइम जीरो पे पहला पेमेंट होगा, एक होता है इमीडिएट एनुइटी। इमीडिएट एनुइटी का मतलब या तो जीरो पे होगा या फिर वन पे होगा। और ये क्या है, टाइम फाइव पे पहला पेमेंट हो रहा है, मतलब ये डेफर्ड एनुइटी है। तो अगर मान लो मेरे को बोलता है हर एक टाइम पे सौ रुपए का पेमेंट हो रहा है, तो हम लोग कैसे इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे? ध्यान देना, इसका प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे हम लोग, इसका प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे? इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे v to the power five plus v to the power six plus v to the power seven dot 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 plus v to the power ten. समझ में आ रहा है हम क्या बोल रहे हैं? हाँ, तो इस तरीके से हम लोग इसको करेंगे प्रेजेंट वैल्यू को।
इनटू जो पेमेंट का अमाउंट है वो हंड्रेड है, वन है, जो भी है। तो इसमें डेफर्ड एनुइटी में ऐसा कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, थिंक कुछ भी नया नहीं है, बस खाली यहां से अब हम लोग क्या कर सकते हैं, v to the power five common ले लो, है कि नहीं? तो अंदर में क्या बचेगा, one plus v plus v square plus dot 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 v to the power five, है कि नहीं? One plus v plus v square plus dot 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 v to the power five. तो ये क्या है? It is an annuity for six years paid in, paid in what? Advance. क्योंकि टाइम पहला पेमेंट देखो, पहला, पहला टर्म देखो वन है, हम लोग क्या देखे थे, one plus v plus v square, copy घुमा के देखो, जब भी one plus v plus v square dot dot v to the power n minus one था, उसका मतलब क्या था, वो एनुइटी पेड इन एडवांस था। और जब भी v v square v cube v to the power four v to the power n था, मतलब क्या, अरियर था, है ना। तो इसको ये कितना साल का हुआ, छह साल, क्योंकि v to the power n minus one, तो यहां पर मेरा n minus one five है, अरे n minus one is the last term ना, तो मेरा n minus one five है, तो ये क्या बन जाएगा मेरा, ये बनेगा मेरा एट you six, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड, कुछ कॉपी मत करो, v to the power five eight u six. मैंने इसमें ऐसा कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं, चीज को समझो हम क्या समझाने का ट्राई करें, कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है इसमें, कुछ भी नया कॉन्सेप्ट नहीं है इसमें, ठीक है। अब आगे देखो, अब अगर मान लो हम लोग टाइम फोर पे खड़े हो जाते हैं तो कैसा दिख रहा है, अरियर्स दिख रहा है। अगर टाइम फोर पे तुम खड़ा होकर देखते हैं तो कैसा दिख रहा है, अरियर्स दिख रहा है। अगर टाइम फाइव पे खड़ा होकर देख रहा है तो कैसा दिखता है, एडवांस दिखता है। तो अगर मान लो मैं टाइम फोर पे खड़ा हो जाता हूं और इन सारे पेमेंट्स का वैल्यू को टाइम फोर पे निकालता हूं तो क्या बन सकता है, देखो इसको एक साल टालना पड़ेगा, इसको दो साल, इसको तीन साल एंड सो ऑन। तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, हंड्रेड ए सिक्स, टाइम फोर पे वैल्यू क्या होगा, हंड्रेड ए सिक्स, और टाइम फोर से जीरो पे कैसे लेके जाएंगे, v to the power four. Clear? अब यही समझ लो कि हम लोग तुम्हारा कुछ नहीं, अगर यही समझ लो हम लोग तुम्हारा एडवांस में, मतलब हम लोग टाइम फाइव पे खड़े होते हैं, अगर यहां खड़े होते हैं टाइम फाइव पे तो कैसा दिख रहा है, टाइम फाइव पे अगर खड़े होते हैं तो कैसा दिख रहा है, एडवांस दिख रहा है। टाइम फाइव पे अगर खड़े होते हैं तो एडवांस दिख रहा है। तो अगर एडवांस दिख रहा है इसका मतलब क्या है, हंड्रेड A D U six V to the power five. तो फर्स्ट प्रिंसिपल हमेशा फॉलो करना, हमेशा फर्स्ट प्रिंसिपल फॉलो करोगे तब जाके क्या कभी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। फर्स्ट प्रिंसिपल हमेशा, ये तुम लोग को बैकग्राउंड इसका पूरा पता होना चाहिए कि क्या बैकग्राउंड से हम लोग कर रहे हैं इसको, ठीक है। तो हमने एकदम स्टार्टिंग में क्या बोला तुमको, तीन टाइप का चीज हम लोग पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे डेफर्ड एनुइटी, एक पढ़ेंगे सिंपल इंक्रीज सिंपल डिक्रीज, और एक पढ़ेंगे compound increase. Simple increase decrease का मतलब क्या, एक सर्टेन अमाउंट से बढ़ना घटना। कंपाउंड का मतलब क्या, एक रेट 4%, 5%, 10%। और यहां पर डेफर्ड एनुइटी, इसमें कुछ भी नया नहीं है, इमीडिएट नहीं है। इमीडिएट का मतलब क्या है, या तो टाइम जीरो से स्टार्ट होगा या फिर वन से। इमीडिएट अरियर बोलेगा मतलब टाइम वन से, इमीडिएट एडवांस बोलेगा मतलब टाइम जीरो से, इमीडिएटली बोलेगा जीरो से। इमीडिएटली मतलब क्या, अभी आज, ठीक है। हाँ रुक जाओ रुक जाओ, सब कुछ मत करो, कॉपी मत करो, रुक जाओ, सुनते जाओ पहले, ठीक है। अब इसी में सोचो, यही सेम चीज है, यही सेम चीज है, यही सेम चीज है। ध्यान दो पहले विवेक, zero five six seven ten, present value तो हम लोग को समझ में आ गया, ठीक है, कुछ है नहीं, ध्यान दो। अगर मान लो सौ रुपए का पेमेंट हो रहा है यहां से लेकर के यहां तक, तो, तो पहले सबसे पहले कितना नंबर ऑफ पेमेंट हो रहा है, दस, I mean छह, छह पेमेंट हो रहा है। अब अगर मान लो तुम्हारा, अगर मान लो तुम्हारा टोटल में छह पेमेंट हो रहा है, तो अगर तुम टाइम फोर पे खड़े होते हो तो तुमको कैसा दिखेगा, अरियर दिखेगा। अगर तुम टाइम फोर पे खड़े होते हो तो तुमको अरियर दिखेगा, मतलब एक पेमेंट एक साल बाद, फिर एक पेमेंट दो साल बाद, एंड सो ऑन, ठीक है। यही अगर तुम टाइम फाइव पे खड़े होते हो तो कैसा दिखेगा, एडवांस दिखेगा, मतलब एक पेमेंट अभी टाइम जीरो नहीं, तुम जहां पर खड़े हो वहीं पर पहला पेमेंट हो रहा है, फिर एक पेमेंट एक साल बाद, एंड सो ऑन, ठीक है। अब सोचो अगर मेरे को अक्यूमुलेट करने बोले टाइम टेन पे, तो मतलब क्या करेंगे, टाइम फाइव वाले पेमेंट को टेन पर लेके जाएंगे, मतलब पांच साल अक्यूमुलेट कर रहे हैं। फिर सिक्स वाले को टेन पर लेके जाएंगे, फिर सेवन वाले को टेन पर लेके जाएंगे, एंड सो ऑन, ठीक है। अगर तुम टाइम फोर पे खड़े हो जाते हो, अगर तुम टाइम फोर पे खड़े हो जाते हो तो पहला पेमेंट कब हुआ, एक साल बाद, टोटल में छह पेमेंट है। तो एसएन का मतलब क्या होता है, एसएन का मतलब क्या होता है, एसएन का मतलब accumulated value of an annuity paid in arrears.
एसएन का मतलब क्या होता है? Accumulated value of an annuity paid in arrears. तो अगर मान लो accumulated value of an annuity paid in arrears हम लोग निकाल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? मतलब पहला हम जहां खड़े हैं उसके बाद मेरा पहला पेमेंट हो रहा है, हम जहां पर खड़े हैं उसके बाद मेरा पहला पेमेंट हो रहा है, माने हम तो टाइम फोर पे खड़े हैं ना, तो एक टाइम पीरियड के बाद मेरा पहला पेमेंट हो रहा है, ठीक है।
टाइम फोर पे
हम जहां पर खड़े हैं उसके एक टाइम पीरियड के बाद मेरा पहला पेमेंट हो रहा है। और एसएन में लास्ट पेमेंट जहां पर होता है अक्यूमुलेटेड वैल्यू वहीं गिरता है। सोच के देखो, है ना, पहला पेमेंट वन पे होता है, लास्ट पेमेंट एन पर होता है, और वैल्यू कहां पर गिरता है? एन पर ही गिरता है। तो अगर तुम टाइम फोर पे खड़े होगे तो it is a normal accumulated arrear annuity. तो मतलब हम लोग क्या करेंगे, हंड्रेड एस सिक्स बस, अगर टाइम फोर के हिसाब से सोच रहे हो तो, ठीक है। अगर तुम टाइम फाइव पे खड़े हो, क्योंकि देखो प्रेजेंट वैल्यू में तो क्या है, जहां पर खड़े होगे फिर उसके उससे जीरो पे भी लाना पड़ेगा। अक्यूमुलेटेड वैल्यू में तो उसको कोई झमेला नहीं है ना, तो डेफर्ड में अक्यूमुलेटेड में कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, it is the same as normal. नहीं समझे, कुछ टाइम बाद हो रहा है तो अक्यूमुलेटेड। तो आज अगर समझो, मैं तुम लोग को समझाता हूं, ये अगर मान लो वन से सिक्स होता तो छह पे जो अक्यूमुलेटेड वैल्यू आ रहा है, और अगर फाइव से टेन है तो टेन पे जो अक्यूमुलेटेड वैल्यू आई, दोनों अक्यूमुलेटेड वैल्यू सेम आएगा। प्रेजेंट वैल्यू में फर्क आएगा ना, अक्यूमुलेटेड वैल्यू में क्यों डिफरेंस आएगा? If the rate of interest is same, the payment amount is same. सोच के देखो, पहला वाला पेमेंट पांच साल, फिर दूसरा वाला पेमेंट चार साल, एंड सो ऑन। तो प्रेजेंट वैल्यू में फर्क आएगा, अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कोई फर्क नहीं आता है, है कि नहीं? ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू में फर्क आएगा, अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कोई फर्क नहीं आएगा। ठीक है, अब ध्यान दो आगे। अब जैसे मैंने बोला, अगर मान लो मैं टाइम फाइव पे खड़े होता हूं, अगर मान लो मैं टाइम फाइव पे खड़े होता हूं, तो मैं जहां खड़ा हूं वहीं पहला पेमेंट हो रहा है, है कि नहीं? मैं जहां खड़ा हूं वहीं पहला पेमेंट हो रहा है, और लास्ट पेमेंट कहां हो रहा है? टेन पे हो रहा है। ठीक है, लास्ट पेमेंट टेन पर हो रहा है। हम जहां खड़े हैं और वहीं से पेमेंट स्टार्ट हो रहा है, तो ये क्या हुआ? एडवांस हुआ, है कि नहीं? एडवांस हुआ। और एडवांस में लास्ट पेमेंट जहां पर होता है, वैल्यू उसके एक साल बाद गिरता है। देख लो कॉपी में, अगर लास्ट पेमेंट एन माइनस वन पे होता है तो वैल्यू कहां गिरता है? अक्यूमुलेटेड वैल्यू का एन पर गिरता है। तो अगर हम ये करेंगे hundred S due six, hundred S due six, इसका मतलब क्या है?
11 पे गिर रहा है। वेरी गुड, तो मतलब एक वी करना पड़ेगा, एक वी करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हम लोग अक्यूमुलेट करते हैं, जब भी हम लोग अक्यूमुलेट करते हैं एडवांस वाले चीज को, तो n minus one पे लास्ट पेमेंट, बट वैल्यू गिरता है n पर। ठीक है, हाँ, ये था डेफर्ड एनुइटी। कुछ कॉपी मत करो, रुको अभी हम सम्स, कुछ इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है, रुक जाओ। Yes, anyone from the recording, they have any doubt, they can post in the chat box. Anyone? What does that 6 denote? श्रेय गिनोडिया, नालायक। 6 क्या है? नंबर ऑफ पेमेंट्स है। 6 पेमेंट हो रहा है, गिला चिल्ला चिल्ला के गला सूख गया मेरा। छह नंबर, चार, 5 से 10 पेमेंट हो रहे तो 6 पेमेंट हुआ ना भैया। वो जो आपने दो एक्सप्रेशन लिखी हुई, लिखी ड्यू टू ड्यू और अरियर्स, वो फिर से बताइए। ठीक है, एक और सम करेंगे उसमें बताऊंगा, ठीक है, अभी नहीं, एक और सम करेंगे। अभी, अभी देखो ये क्लियर हुआ, अभी, अभी समझना, अभी हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, फिर सम्स करेंगे, ठीक है। अब की बार हम लोग अपना इंस्टीट्यूट का मैट को ही पूरा रिलीजियसली फॉलो करेंगे, क्योंकि मैट से बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स है जहां सम्स वगैरह आता है, ठीक है, तो हम लोग पूरा इंस्टीट्यूट का मैट को ही फॉलो, हम लोग ने शीट्स 100 एस यस, हर्ष कुंदनानी ने बहुत अच्छा बात बोला है। हर्ष कुंदनानी क्या बोल रहा है, बोलता है भैया 100 एस ड्यू 5, मतलब एस ड्यू 5 करेंगे तो कौन कौन सा पेमेंट आ गया बताओ तो, 5 6 7 8 9, वैल्यू कहां गिरा 10 पे, और 10 वाला का 100 और, ये भी सही है, ठीक है, ये भी सही है।
टेन पे।
इसका अब नोटेशन देखिए ध्यान से, ओजस्वी, ठीक है, ओजस्वी धीर। अब इसका नोटेशन देखो, एम डेफर्ड ए एन, इसका मतलब क्या पता है, present value of an annuity paid in arrears for n years which is deferred for m years. ठीक है, ये जो m slash की है ना, ये डेफर्ड का सिंबल है। Present value of an annuity for n years paid in arrears which is deferred for m years. तो इस केस में कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इसमें पहला पेमेंट कौन से टाइम पीरियड पे होगा। कमेंट बॉक्स में बताएंगे और फिजिकल में भी बताएंगे पहला पेमेंट कौन से टाइम पीरियड पे होगा।
राशि पारेख गलत, वोस्त गलत।
एम पे ही होगा।
पहला पेमेंट एम पे होगा। अगर एनविटी एम इयर्स के लिए डेफर्ड है और अरियर्स में हो रहा है तो पहला पेमेंट कहां होगा?
M plus one.
हाँ, M पे होगा ना, एम प्लस वन पे होगा?
M plus one.
तुम्हारे हिसाब से ही जाते हैं। तो अगर तुम बोलती हो इसके लिए एम पे होगा तो M deferred A due N में क्या होगा?
उसमें
इसमें एम माइनस वन होगा। तो फिर सोच के बोलो, अरे भाई एनविटी पांच साल के लिए डेफर्ड है तो पांच साल को जीरो मान के चलो, समझा? ये हम तुम लोग को रटा रहे हैं चीज, ठीक है? मतलब जितना साल के लिए एनविटी डेफर्ड बोलता है ना उसको जीरो मान के चलो। अब जैसे मान लो यहां पर तुम लोग को बोलते हैं annuity is deferred for eight years, तो एट को जीरो मानो। अब देखो पेमेंट कहां अरियर्स में हो रहा है, अगर इनकेस मान लो पेमेंट अरियर्स में हो रहा है तो जीरो के एक साल बाद ना पेमेंट होगा, मतलब पहला पेमेंट कहां होगा? नाइन पे। तो इस केस में पहला पेमेंट होगा M plus one पे और इसमें एम पे होगा, है कि नहीं?
M plus one.
हाँ, अब देखो ध्यान से, ठीक है। Annuity is deferred for m years, paid in arrears for n years. तो m को जीरो मान के चलो, तो पहला पेमेंट कहां होगा? यहां पर होगा, और लास्ट पेमेंट यहां पर होगा, क्योंकि n years का एनविटी है ना। और अगर यही मान लो एडवांस में होता, पहला पेमेंट यहां होता, दूसरा यहां, तीसरा यहां और लास्ट वाला यहां, यहां पर कोई पेमेंट नहीं होता। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ, अब इसका मान लो अगर हम लोग को अक्यूमुलेटेड वैल्यू निकालना होगा तो नॉर्मल एस एन और एस डी एन होगा, क्योंकि अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कोई झमेला है ही नहीं। सोच के देखो, कोई तो कब से समझाने का ट्राई कर रहे हैं। अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कोई झमेला है ही नहीं। अगर जीरो से एन होता कोई भी स्ट्रक्चर, और अगर एम से एन हो रहा है तो अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कोई फर्क नहीं आएगा।
फर्क आएगा प्रेजेंट वैल्यू में क्योंकि डेफर्ड है और टर्न रहा है, जोर से टर्न रहा है, ठीक है। एक बात बताना, डेफर्ड में वैल्यू कम आएगा ना नॉर्मल वाले एनुइटी में वैल्यू कम आएगा? प्रेजेंट वैल्यू डेफर्ड में कम आएगा क्योंकि पेमेंट्स और जोर से टर्न रहे, ज्यादा टाइम पीरियड के लिए टर्न रहा है, ठीक है। अच्छा ये सब ठीक है तो? हाँ अच्छा, अब इसका हम लोग नोट्स लिखते हैं। हेडिंग लगाना डेफर्ड एनुइटी, हेडिंग लगाना डेफर्ड एनुइटी। सबसे पहले लिखो an annuity paid in arrears for n years, an annuity paid in arrears for n years, an annuity paid in arrears for n years which is deferred for m years, which is deferred for m years, which is deferred for m years, m for monkey, ठीक है। देखो पहला m years कुछ नहीं होगा, अरियर में है तो पहला पेमेंट m plus one पे होगा और last payment m plus n पे होगा, ठीक है। तो मतलब यहां पर होगा, यहां पर होगा, यहां पर नहीं होगा। तो इसका अगर हम लोग को प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो नोटेशन देख लो, m deferred a n, ठीक है। तो m deferred a n which is equal to v to the power m plus 1 plus v to the power m plus 2 dot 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 v to the power m plus n। तो क्या कॉमन लेंगे बताना, v to the power m common लेंगे इससे, तो क्या आएगा v, v square dot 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 v to the power n, तो क्या आ जाएगा v to the power m a n, है कि नहीं?
M plus one.
देख लो इसको। कनिष्क नाहटा, ठीक है, Hetvi Mehta, you are in which class? Class 12 और 10? Which class? आपका हो गया क्लास 12? ओ, आपका हो गया क्लास 12? देख कैसे लग नहीं रहा, मतलब ऐसे लगा कि 10 इयर्स और 12 इयर्स की छोटी सी एक बच्ची बैठी हुई है एकदम पूरा। ठीक है, नेक्स्ट ये वाला अरियर हो गया। अब नेक्स्ट क्या लिखवाया था, क्या, क्या टोन में लिखवाया था, रीड करना तो उसको।
An annuity paid in arrears for n years, which is deferred for m years.
हाँ, अब बस खाली अरियर को एडवांस कर दो। Annuity paid in advance for n years which is deferred for m years. तो अब क्या करेंगे, ध्यान देना, देख लो, ठीक है। तो अब इसका मान लो अगर हम लोग को प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो कैसे निकालेंगे? V to the power m plus v to the power m plus 1 plus dot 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 plus v to the power m plus n minus 1. So v to the power m बाहर 1 plus v plus v square plus dot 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 v to the power n minus 1. तो v to the power m a due n, ठीक है, है कि नहीं? इसके बाद एक नोट लिख देना, for accumulated value the formula does not change. For accumulated value the formula does not change. ठीक है अर्पित अग्रवाल, ठीक है। শ্রীতমা, ক্লাসটা তো এসে করতে হবে, বাড়ি দিয়ে করলে তো হবে না তো।
Sir, actually, I have come for my
No, you are telling this from a lot of days.
So yes, sir, sir, actually some of the other problem is coming from that. Sir, write the question.
Dish, Disha Chaudhary पूछ रही है कि नोट में क्या लिखना है। नोट में लिखो, there is no change in the formula for accumulated value. ठीक है, अक्यूमुलेटेड वैल्यू पूरा एज इट इज सेम रहेगा। ठंडा लग रहा है? हाँ, इसलिए हम रेगुलेट कर रहे थे, किसी को ऐसा नहीं लगना सर पैसा बचा रहे हैं। मतलब जो ये वाला रीजन में बैठता है वो लोग थोड़े विंटर क्लोथ्स अपना टाइप लेके आता है, मतलब। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हेडिंग लगाना, compound increasing annuity. Compound increasing annuity. ठीक है, हम्म, क्वेश्चन लिखो, एक मिनट देना। हाँ, हम्म, लिखो, अ 20 ईयर एन्युटी इमीडिएट, मतलब इसमें कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है, इसको सम से ही समझना पड़ेगा। ठीक है, लिखो, अ 20 year annuity immediate, a 20 year annuity immediate with annual payments, a 20 year annuity immediate with annual payments <clears throat> earned 6.2%. A 20 year annuity immediate with annual payments earned 6.2%. Full stop. The first payment is 500. The first payment is 500.
and each subsequent payment, the first payment is 500 and each subsequent payment is increased by 4% and each subsequent payment is increased by 4% over the previous one, over the previous one, full stop. Find the present value of this annuity. Find the present value of this annuity, full stop. क्या बोला इसमें ध्यान देना, <clears throat> क्या बोला इसमें ध्यान देना, एन्युटी इमीडिएट है, मतलब क्या है, कुछ नहीं बोलेगा तो अरियर मानेंगे। इमीडिएटली मतलब क्या होता है, एडवांस, मैंने भी बताया। इमीडिएट मतलब डेफर्ड नहीं है। अभी जो अपने कर रहे हैं शुरू का 14 चैप्टर, उसमें अगर कुछ नहीं बोलेगा तो एडवांस I mean arrear मानेंगे। अगर मान लो क्वेश्चन में anything is not mention specifically तो अरियर मानेंगे। अगर they use the word due, immediately, advance, तो एडवांस मानेंगे। और अगर मान लो क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है तो हम लोग अरियर मानेंगे। इमीडिएट का मतलब क्या, डेफर्ड नहीं है। इमीडिएटली का मतलब क्या, अभी, आज, एडवांस। ड्यू मतलब एडवांस, ठीक है। A 20 year annuity immediate with annual payment earn 6.2%, मतलब ये टानने का रेट है। अर्न 6.2% मतलब क्या, ये टानने का, पुलिंग बैक का रेट है, आगे लेके जाने का, आगे और पीछे लेके जाने का रेट है, ठीक है। आगे ध्यान से सुनो। फर्स्ट पेमेंट इज 500, मतलब पहला पेमेंट अभी होगा ना, एक साल बाद, एक साल बाद, ठीक है, एक साल बाद होगा पहला payment. The first payment is 500 and each subsequent payment is increased by 4%, तो दूसरा पेमेंट क्या हो जाएगा, 500 into 1.04 to the power 1। Time 2 पे पावर में 1 है और लास्ट पेमेंट होगा टाइम 20 में, तो पावर में एक कम, तो 500 into 1.04 to the power 19। Clear everyone? हाँ ठीक है। अब अपने को बोला है find the present value of this annuity, हमने को इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोला है, अपने को इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोला है, ठीक है। ध्यान देना, एकदम ध्यान से सुनो, कुछ नहीं है, जीपी का फॉर्मूला लगाएँगे, ठीक है। सबसे पहले इसको टानते हैं, तो क्या लिख सकते हैं प्रेजेंट वैल्यू में, इसका कोई नोटेशन भी नहीं है, क्या लिख सकते हैं देखो, 500 V plus 500 1.04 V square plus dot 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 500 1.04 to the power 19 V to the power 20, यही होगा। क्या कॉमन ले सकते बताना, 500 V common आ जाएगा, अंदर में क्या बचेगा, 1 प्लस 1.04 V, ठीक है, plus dot dot dot, last में क्या हो जाएगा, 1.04 V whole to the power 19। ये मेरा फर्स्ट टर्म हो गया, ये मेरा कॉमन रेशियो हो गया, ठीक है। अब एक बात समझ लेना, 1.04 V इसका मतलब क्या है, 4% से बढ़ा रहे हैं, और V का मतलब क्या होता है 1.062, माने 1 बाय 1.062। V का मतलब क्या होता है, V क्या होता है 1 बाय 1 प्लस आई, है ना। तो यहां पर क्या हो जाएगा 1 बाय 1.062, करेक्ट, यही तो होगा ना V। तो मैं क्या बोल रहा हूं, 4% से बढ़ा रहे हैं और 1.062 ये जो इससे टान रहे हैं ना, बेसिकली रेशियो हो गया एक तो, वही चीज मैं बता रहा हूं। तो देखो यहां पर क्या लिख सकते हैं, 500 डिवाइडेड बाय 1.062, ये तो एकदम बाहर का चीज है अपना। अब अंदर में क्या आएगा, अच्छा रेशियो अगर 1 से कम होता है तो फॉर्मूला क्या होता है, A 1 minus R to the power N by 1 minus R. तो ए तो अपना 1 हो गया, ए 1 माइनस मतलब 1 माइनस are मतलब आर मतलब 1.04 by 1.062, R to the power N, N मतलब 20 टर्म्स है यहां पर, there are 20 terms, whole divided by 1 minus R, R मतलब 1.04 बाय 1.062, ठीक है।
One point
सॉल्व कर लीजिए इसको, आंसर आ जाएगा आपका। यही है कंपाउंड इंक्रीजिंग एन्युटी। शुरू के मेरे रिकॉर्डेड लेक्चर्स मत देखो क्योंकि अब की बार मैंने अलग तरीके से कराया है, तो मेरे साथ साथ चलो। We have shared the Excel classes, तो Excel के Classes आप लोग देखना स्टार्ट कीजिए अगर जो लोग का एकदम हम लोग के अप टू डेट चल रहे हैं, ठीक है। तो शुरू के Classes मत देखो, ठीक है। पहले का लेवल एन्युटी वगैरह सब क्लियर है ना, लेवल एन्युटी, पेमेंट स्ट्रीम, तुम लोग सब नया ही तो क्लास देख रहे हैं, पुराना देखा है क्या अभी तक? भी
दोनों देखना है पुराना दोनों।
पुराना क्यों देख रहे हैं?
एक बार थोड़ा सा कंफ्यूजन था तो
यस अनमोल बोलो।
ठीक है सर।
आप लाइव करिए, लाइव वाला देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लाइव और रिकॉर्डेड ऐसा कोई तो सेम ही है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बोला, कितना आ रहा है?
Triple seven four point four two nine.
हाँ देखो इसमें हम लोग ने क्या बोला, बोला पहला पेमेंट एक साल बाद हो रहा है, ठीक है, पहला पेमेंट एक साल बाद हो रहा है, दूसरा पेमेंट दो साल बाद हो रहा है, एंड पहला पेमेंट 500 का होगा, उसके बाद सारे पेमेंट्स 4% से बढ़ेंगे, माने each payment is greater than the previous one by 4%, ठीक है। तो दूसरा पेमेंट क्या हो जाएगा, 500 into 1.04 to the power 1, फिर और क्या हो जाएगा, 500 into 1.04 to the power 2 and so on. तो लास्ट वाला पेमेंट क्या हो जाएगा वैसे ही 500 into 1.04 to the power 19, ठीक है। अब इन सबको मैंने पुल बैक किया है, उसके बाद मैंने 500 भी सब में से कॉमन लिया है और फिर मेरा जीपी बना है। यहां पर ए क्या है, 1 है, आर क्या है, 1.04 बाय 1.062। यहां पर एक रेट से इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। सॉल्व करिए इसको, क्या आ रहा है,
Nine fifty one.
नहीं नहीं, triple seven four
Triple seven four point four two.
Point four two,
Four.
देखें कैलकुलेटर में बैठाने में प्रॉब्लम हो रहा है, ब्रैकेट्स प्रॉपरली तो देखो आएगा, ठीक है। इसमें एक और क्वेश्चन लिखो, लिखो Annual deposits are made into a fund. Annual deposits are made into a fund at the beginning of each year. Annual deposits are made into a fund at the beginning of each year for 10 years. Annual deposits are made into a fund at the beginning of each year for 10 years, full stop. The first 5 deposits are 1000 each. The first 5 deposits are 1000 each, full stop. क्या लिखा है मैंने? Annual deposits are made into a fund at the beginning of each year for 10 years, full stop. The first 5 deposits are 1000 each, full stop. Deposits increase by 5% per year thereafter. Deposits increase by 5% per year thereafter. Deposits increase by 5% per year thereafter, full stop. If the fund earns, if the fund earns 8% effective, if the fund earns 8% effective, comma, find the accumulated value, find the accumulated value at the end of 10 years. Find the accumulated value at the end of 10 years, full stop. ठीक है, देखते हैं क्या बोल रहा है। सबसे पहले क्वेश्चन देख के हम लोग को टाइमलाइन को ड्रॉ करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। बोलता है at the beginning of each year for 10 years. अब बोलता है पहला 5 पेमेंट क्या है, पढ़ के बताइए।
Thousand.
1000, तो 1000 1000 डॉट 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 1000। तो पहला 5 पेमेंट 1000 का है। उसके बाद बोलता है हर पेमेंट
Five percent.
5% से बढ़ेगा। उसके बाद बोलता है हर पेमेंट 5% से बढ़ेगा। तो मतलब जो फिफ्थ ईयर, मैंने बेसिकली सिक्स्थ ईयर के स्टार्टिंग पे, टाइम 5 मतलब क्या, सिक्स्थ ईयर का बिगनिंग, टाइम 0 मतलब क्या, फर्स्ट ईयर का बिगनिंग, टाइम 1 मतलब क्या, सेकंड ईयर का बिगनिंग। तो जो सिक्स्थ ईयर के बिगनिंग पे होगा वो कितने का होगा, 1000 इंटू
One point
1.05। और लास्ट पेमेंट कहां पर होगा?
Ten पे
9 पे होगा। लास्ट पेमेंट 9 पे होगा क्योंकि एडवांस में हो रहा है। देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है, annual deposits are made into a fund at the beginning of each year for 10 years. मतलब टाइम 9 पे होगा, लास्ट पेमेंट कितने का होगा?
Thousand into one point zero five
1000 into
One point zero five.
1.05 to the power 5, ठीक है। और टाइम 10 पे कोई पेमेंट नहीं होगा। हम लोगों को क्या निकालने बोला बताना तो,
Ten. Accumulated value at the end.
find the accumulated value at the end of 10 years. तो ध्यान देना, एक काम करते हैं, सबसे पहले इसका पूरा का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं, क्योंकि कंपाउंड इंक्रीज में ना अक्यूमुलेटेड वैल्यू का कोई फॉर्मूला नहीं होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इन सब का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं और फिर पूरा को 10 साल आगे ले जाएंगे तो अक्यूमुलेट हो जाएगा। और क्या, पहले प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया पूरा स्ट्रक्चर का और फिर उसके बाद में इसको 10 साल आगे ले गए। तो कैसे करेंगे देखो, पहला 5 पेमेंट्स का तो बहुत ईजी है, क्या होगा, 1000 what,
Eight U five. Eight U five.
1000 eight U five, very good. उसके बाद 1000 एट यू फाइव, उसके बाद
G P
Five years से
1000 एट यू फाइव तो हो गया। उसके बाद क्या बताओ, पहला, पहला 5 पेमेंट हो गया, उसके बाद में टाइम 5 पे पेमेंट हो रहा है तो क्या हो जाएगा, 1000,
Into
1000 into 1.05 into V to the power 5 plus 1000 into 1.05 का square into V to the power 6, ऐसे जाएगा, plus dot dot.
to the power
Last payment क्या होगा,
One.
1000 into 1.05 to the power 5 V to the power 9, ठीक है।
One. V to the power nine.
तो हाँ, इससे मेरा क्या आ जाएगा, present value at time t is equal to 0। चलो करो इसको, और टालने का रेट क्या दिया हुआ है?
Eight percent.
8% दिया हुआ है। तो देखो क्या क्या कॉमन आएगा, 1000 1.05 V to the power 5, ये पूरा कॉमन आ गया। अब अंदर में क्या बच रहा है? 1 plus 1.05 V plus dot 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 plus 1.05 V whole to the power what?
One point four.
4। ठीक है, तो हाँ, तो क्या आ गया? अब टानो इसको, 1008 U five plus 1000 1.05 whole divide by, टानने का रेट कितना दिया हुआ है अपने को? टानने का रेट कितना दिया हुआ है? फंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है?
Eight percent.
8%, मतलब 1.08 टू द पावर 5। ठीक है, फर्स्ट टर्म फिर से 1 है, तो 1 minus R to the power N है ना, बाय 1 माइनस आर। कर लो सॉल्व इसको। क्लियर हुआ सबको compound increasing annuity? Isha, Arya, Devansh Bhartiya, Tanisha Lakhotia, Palak, वोस्ट, नवजोत सिंह जी, अमनशील, भव्या जैन, देखिए यहां तक इसको।
One plus I to the power n minus one by d.
One plus I to the power n by
D D is I by one plus I to the power.
Hmm. Thank you.
One minus V.
P D का वन माइनस वी का पावर एन बाई टी होता है। प्रेजेंट वैल्यू है ना, हम लोग पीछे जा रहे हैं ना, one minus V to the power n.
Present value वो one minus V to the power n by T.
हाँ।
वही। हाँ।
One minus V to the power n. हाँ।
हम्म।
ये अनमोल बोलो कितना आ रहा है?
सेवन सिक्स नाइन टू आया।
7692, यस, 7692 पॉइंट।
One two three zero one nine.
कल भी क्लास है, आ जाना। Excel का बेसिक्स देखा?
क्लास ही देखी है।
क्या बोली तुम?
अभी सिर्फ यही क्लास देखी है।
अच्छा, तुम लोग कभी कॉलेज गया ही नहीं ना, क्या बोलेंगे बताओ। हम लोग का कॉलेज में तो फ्रेशर लोग के लिए पार्टी होता था, तुम लोग को अभी तक पार्टी मिला ही ना कॉलेज का। क्या बोलेंगे, कोरोना आके सब खराब कर दिया है। फर्स्ट डे जब सेंट जेवियर्स कॉलेज में जाओगे ना, ऐसे सब लोग सीनियर लोग केक, पेस्ट्री, थम्स अप, कुरकुरे। किसी का हुआ है फ्रेशर पार्टी अभी तक हुआ है? नहीं हुआ फ्रेशर पार्टी? अरे वाह, अर्पित बोले नहीं भैया नहीं मिला। अब तो जब तक तुम लोग कॉलेज जाओगे तुम लोग का पार्टी देने का बारी आ जाएगा। बहुत लोग तो एक साल में ग्रेजुएट हो गए हैं, एक साल ही गए फिर तो गए ही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग लगाना, नेक्स्ट हेडिंग लगाना, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग एन्युटी।
भैया पीबी निकाल, उसके बाद एबी भी निकाल।
हाँ ये भी निकालेंगे ना, उतना तुम लोग नहीं कर सकते, इतना भी तुम लोग नहीं कर सकते हैं। ये प्रेजेंट वैल्यू आया है, इसका अक्यूमुलेटिव वैल्यू कौन निकालेगा? Into 1.08 to the power 10 है ना। देखो इधर, बोलो यस और नो। किसी का माइक ऑन है? कितना आ रहा है फाइनल आंसर बताओ श्रीतमा जी, कितना आ रहा है?
So one six six zero six point seven.
16607।
Zero six
Next, increasing decreasing annuity, ध्यान देना। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग एन्युटी का मतलब क्या होता है? कंपाउंड इंक्रीज का कोई नोटेशन नहीं होता, ठीक है, और डेफर्ड में अक्यूमुलेशन का कोई नोटेशन नहीं होता है, क्योंकि उसका फॉर्मूला में कोई चेंज नहीं है ना। For example M deferred S N is S N only, An annuity paid for n years which is deferred for m years का आंसर ऐसा नहीं होगा, ठीक है। नोटेशन तो तब होना चाहिए ना जब उसको कोई अलग मतलब हो। अब जैसे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग एनुइटी में पहला पेमेंट मान लो एक रुपए का हो रहा है, ध्यान देना, ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये एन है। तो पहला पेमेंट वन का होगा, दूसरा पेमेंट टू का होगा, तीसरा पेमेंट थ्री का होगा और एनथ पेमेंट एन का होगा। सिंपल इंक्रीज, हर एक पेमेंट एक रुपए से बढ़ रहा है। पहला पेमेंट वन का है और हर एक पेमेंट एक रुपए से बढ़ रहा है। एग्जाम में ऐसा बोल सकता है पहला पेमेंट दो रुपए का, हर एक पेमेंट दो रुपए से बढ़ रहा है। पहला पेमेंट तीन रुपए का, हर एक पेमेंट तीन रुपए से, लेकिन एक कांस्टेंट अमाउंट से बढ़ना चाहिए, ठीक है। सिंपल इंक्रीज एक कांस्टेंट अमाउंट से बढ़ना चाहिए। एंड इसी में हम लोग क्या करेंगे, डिक्रीज भी कर सकते हैं। फॉर्मूला में हल्का सा चेंज करके हम लोग डिक्रीज भी कर सकते हैं। ध्यान दो, तो इसका अगर हम लोग मतलब प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, नोटेशन देखना, आई ए एन, आई क्या होता है, कैपिटल I मतलब सिंपल इंक्रीज को डिनोट करता है। कैपिटल I क्या चीज को डिनोट करता है, सिंपल इंक्रीज को। Capital I denote simple increase, A N तो है ही। सिंपल इंक्रीज एनुइटी मतलब capital I small A N. इसको एक बार के लिए हम लोग ए मान के चलेंगे। क्या मान के चलेंगे, ए मान के चलेंगे। संग संग कॉपी मत करो। तो ए क्या होगा मेरा, V plus two V square plus three V cube plus dot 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 plus N V to the power N. बोलो हाँ। अब इसमें वन टू थ्री फोर तो एपी में है, V V square V cube V to the power N GP में है। इस टाइप का सीरीज को हम लोग बोलते हैं एजीपी सीरीज। सॉल्व कैसे करेंगे ये क्वेश्चन है। सॉल्व कैसे करेंगे,
ट्वेल्थ का मैथ्स में
हाँ देखो अभी क्या करेंगे, वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करेंगे पूरे एक्सप्रेशन को। क्या बोला मैंने, वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करेंगे पूरे एक्सप्रेशन को और एक टर्म सरका के लिखेंगे। देखो कैसे, one plus I into A is equal to, तो जब तुम आर एच एस में वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करेगा तो वी क्या बन जाएगा, one, to we square क्या बन जाएगा, two V, three V cube क्या बन जाएगा,
One two V three V square.
अच्छा N V to the power N क्या बन जाएगा,
N to the power n minus one.
to the power n minus one.
एक मिनट रुकना, हाँ ठीक है, हाँ अब बोलो क्या बोल रहा था,
N v to the power n minus one.
यही हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाला माइनस ऊपर वाला, समझा?
This is two, this is one. जो बच्चा ध्यान नहीं दे रहा हम दोबारा नहीं बताएंगे। देखो अनमोल चौकानी वेरी गुड, वो लिखा है टू माइनस वन, मतलब नीचे वाला माइनस ऊपर वाला, ठीक है। तो one plus I into A minus A
I
I
I A is equal to one plus V plus V square plus V cube dot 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 N minus N minus one क्या होता है?
plus
वन, मतलब plus V to the power N minus one. ऊपर वाला जो पूरा टर्म है वो माइनस में है,
minus N
minus
ऊपर वाला जो पूरा टर्म है वो माइनस में है,
minus
minus N
तो ए क्या हो जाएगा? पहला वाला ये सब क्या मिलके बन रहा है? A due N minus N V to the power N by I. ठीक है, तो समझ में आया? सॉल्व करो उसको। Very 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 important.
Two three is important.
हाँ, अरे ये सब बेसिक्स है, तुम ये सब समझ जाएगा मतलब अभी क्यों स्लो करा रहे हैं, ये सब समझ जाएगा मतलब फिर आगे पढ़ना ही नहीं पड़ेगा तुमको। हम लोग का जो रेगुलर क्लास है वो अक्टूबर 17 से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो रेगुलर फिजिकल क्लास हफ्ता में जो 6-7 पूरा शेड्यूल दे देंगे, ठीक है, उसके हिसाब से ही क्लास होगा। हाँ अनमोल चोखानी डेरिवेशन भी आता है एग्जाम में। हेतवी मेहता आपको समझ में आ रहा है ना मतलब ये सब? हम्म, आकाश भौमिक जी समझ में आ रहा है?
हो गया कॉपी। नेक्स्ट, अब जैसे ये हुआ तो ये अरियर हो गया, इसी को एडवांस में देखो कैसे करेंगे, यहां पर लिख दो बगल में अरियर। अब जैसे एडवांस वाला कैसे करेंगे ध्यान देना, 0 1 2 3 एन, एन माइनस वन, ठीक है, तो 1 2 3 4 एन, समझ में आ गया? मैंने टाइम 0 पे 1, beginning of first year, beginning of second year मतलब क्या, time 1, beginning of second year मतलब क्या, time 1, beginning of third year मतलब क्या, टाइम, हाँ। इसका अब हम लोग प्रेजेंट वैल्यू को कैसे नोटेशन देंगे, देखो आई ए डी यू एन, आई क्या डिनोट कर रहा है, सिंपल इंक्रीज। इसको एक बार के लिए बी ले लेते हैं, तो मेरा बी क्या आ रहा है, 1 प्लस, मेरा बी क्या आ रहा है बताओ तो, 1 plus two V plus
Three V square.
Plus dot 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 plus N V to the power.
N minus one.
अब इसमें v से मल्टीप्लाई करेंगे, v से, v से मल्टीप्लाई करके एक टर्म सरका के लिखेंगे, मतलब VB is equal to बोलो v plus two V square plus dot dot dot, यहां पर क्या आ जाएगा,
N V N.
N minus one V to the power N minus one plus N V N, है कि नहीं? ठीक है, अब देखो ध्यान से, अब ये मेरा हुआ 1, ये मेरा हुआ 2, अब हम लोग को क्या करना है बोलो, बोल के बताओ, 1 minus two, 1 minus two, Hetvi Mehta, गजब गजब, 1 माइनस 2 बोलो ना, हाँ चलो चलो आगे करो।
One minus
तो 1 माइनस 2 मतलब क्या, b common, 1 minus v क्या होता है, 1 minus v is equal to 1 plus v plus, अब माइनस में कौन सा वाला है, नीचे वाला ना ऊपर वाला?
नीचे
नीचे वाला पूरा माइनस में है, नीचे वाला पूरा माइनस में है, ठीक है, 1 plus v plus v square plus dot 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 plus v to the power minus N V N.
V square
चलो चलो, b is equal to A D U N minus N V N by 1 minus v क्या होता है, d। Very good.
चलो
भैया जैसे लेवल एनुइटी के लिए I D बन जाता है, इसमें भी सेम होता है खाली।
क्या,
लेवल एनुइटी के लिए I D बन जाता है। ए से ए में लेवल एनुइटी में डिनोमिनेटर आई होता है और
हाँ यहां पर देखो डी हो गया ना।
सेम चीज इसमें।
अक्टूबर सेकेंड वीक में मॉक टेस्ट है, time value of money, interest rates, payment stream, level annuity, increasing decreasing, equation of value, छह चैप्टर का मॉक टेस्ट होगा। पेपर ए का भी होगा, पेपर बी का भी होगा। साहिल जिंदल, अभी तो बोला पेपर बी का भी होगा। ये क्या कॉमेडी बॉक्स है क्या, जो कुछ भी लिखते जा रहे हो? सर थोड़ा ऊपर स्क्रॉल लो। ऊपर मतलब क्या, इसमें आरियर वाले में? अनमोल चौकानी लिख रहा है सैटरडे या संडे का शेड्यूल करिएगा, ठीक है। आर्या सौदिया वर्ड में, यस आर्या वर्ड पे होगा, वर्ड पे होगा, ठीक है। और कोई एफएक्यूज है मॉक टेस्ट को लेके? अभी तो खाली अनाउंस किया तो सोचो कितना क्वेरी आ रहा है। अभी तो क्लास के बाद फोन करेंगे कैसे प्रिपेयर करें बताइए ना।
एडवांस में देखो n v to the power n minus one में अगर v multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा, n v n आ जाएगा ना। और इसके पहले क्या हुआ होगा, n minus one v to the power n minus two, उसमें अगर v multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा, n minus one v to the power n minus one. इसमें सब में v multiply कर रहे हैं, सोचो, इमेजिन करो, n v to the power n minus one के पहले टर्म क्या हुआ होगा, n minus one v to the power n minus two, उसमें v multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा, n minus one v to the power n minus one. ठीक है, चलो अब इसमें हम लोग एक दो दो प्रैक्टिस करेंगे। I A ten at the rate five percent, तो कैसे निकालेंगे, ध्यान देना, A due five minus five, sorry sorry, A due ten minus ten V to the power ten by I. Solve करके बताइए कितना आंसर आ रहा है। स्मृति जी आपका प्रीवियस सारा क्लास हो गया है, आप बस खाली लाइव बैच के साथ में रहिएगा, ठीक है, बस, और आपको फिर कुछ नहीं करना होगा। पुराना क्लास देख रहे हो शौक के लिए देखो, बट रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है, वही मैं बता देना चाहता हूं, खाली इसको करोगे तो इट इज इनफ। कितना आ रहा है ए साक्षी, कितना आ रहा है? विधि कितना आ रहा है?
कितना आ रहा है? तुम्हारा नाम क्या है? दिव्यांश के बगल में जो बैठा है,
अंश नहीं तनिष हाँ।
अंश, तनिष, कितना आ रहा है? थर्ट-, नवनीत रोकाड़े ने एकदम पूरा ढांसू सा आंसर दिया, thirty nine point three seven four. I eight U eight, तो क्या हो जाएगा? Eight U eight minus eight V to the power eight by point zero seven by one point zero seven.
कितना आया?
हाँ। Twenty six thousand nine ninety four. Four nine six.
Nine
इसके पहले वाला था थर्टी नाइन पॉइंट थ्री हाँ फर्स्ट वाले का
first
कॉलेज
one
क्या कौन से कॉलेज में हो?
तो कल सुबह सुबह रख देते हैं। कोई मेट्रो से आता है? कौन? कहाँ से आती हो?
बेलगछिया।
बिलगच्छे से आती हो?
हमारा
संडे मेट्रो चलता है?
नहीं।
ठीक है। हर्ष कुंदनानी, कहाँ हो तुम? सामने आओ, दिख ही नहीं रहे हमको तो। हर्ष कुंदनानी लिखा है कि sir will word classes be conducted live और वी हैव टू, बता देंगे तो थावस रखो। तुमको मॉक टेस्ट का अभी से टेंशन, इतना कॉम्पिटिटिव क्यों हो गए तुम लोग पहले से? मतलब अभी तो आज अनाउंस किए, धीरे धीरे बता देंगे तुमको कि मॉक टेस्ट का कैसे क्या करना है तुमको, ठीक है? Excel का क्लास देख लिया?
तेरे से पूछ रहे हर्ष, Excel क्लास देख लिया? देखो चला गया वो। कितना आ रहा है इसका आंसर?
Twenty six four
Twenty six point four nine
26 point,
Four nine three four five.
four nine.
ठीक है। अब आईए में ना पीएचली पेमेंट नहीं होता है, आईए में पीएचली पेमेंट नहीं होता है। पीएचली पेमेंट का मतलब है कि इसमें जो टाइम पीरियड में पेमेंट हो रहा है हम लोग को उसी टाइम पीरियड में काम करना पड़ेगा। जैसे लेवल एनुइटी में सम्स किए थे ना कि ऐसा हो रहा है तो ऐसा कर लेते हैं, क्वार्टरली पेमेंट हो रहा है तो हाफ ईयरली काम कर लेते हैं, वैसे नहीं होगा इसमें, पीएच नहीं होता है इसमें। इसमें क्या है, जो टाइम पीरियड में पे, पे हुआ है उसी टाइम पीरियड में ही काम करना पड़ेगा, ठीक है। देखो दो टाइप का स्ट्रक्चरिंग हो सकता है इसमें, समझना। पेमेंट का स्ट्रक्चर देखो, 200, 300, 400, 500, 600, 700। पहला पेमेंट 200 का है और हर पेमेंट 100-100 रुपए से बढ़ रहा है, ठीक है। मान लो ये 1 पे, ये 2 पे, ये 3 पे, ये 4 पे, ये 5 पे, ये 6 पे। तो ऐसा तो कोई हम तुम लोग को सिखाए नहीं। अगर पहला पेमेंट 100, 200, 300, 400 होता तो क्या करते, 100 का आइए। पहला पेमेंट 100 और हर पेमेंट अगर 100 से बढ़ रहा है तो क्या करते, 100 का आइए कर देते। लेकिन यहां पर पहला पेमेंट तो 200 है और ऐसा हो सकता है पहला पेमेंट 500 दे दे, 5000 दे दे, 10000 दे दे, कुछ भी दे दे। तो उस केस में क्या होगा, इसको दो भाग में तोड़ना पड़ेगा। एक पार्ट हम लोग का बनेगा लेवल एनुइटी और एक पार्ट हम लोग को बनेगा इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग, जो भी। ध्यान से सुनना, जब भी अगर बढ़ता है तो जितना से बढ़ता है उतना से घटा के लिखेंगे। मतलब पहला पेमेंट को हम लोग लिखेंगे 100 प्लस 100 इंटू 1, फिर दूसरे को लिखेंगे 100 प्लस 100 इंटू 2। तो जित देखो बढ़ रहा है ना, तो जितना से बढ़ रहा है उतना से घटा के लिखे, मतलब 200 माइनस 100, देखो 100 100 100 100 सब में लेवल आ जाएगा। और देखो क्या है, 100 इंटू 1, 100 इंटू 2, 100 इंटू 3, वो क्या हो जाएगा, 100 का आईए। जैसे देखो फिर क्या हो, लास्ट वाला क्या हो जाएगा, पहला वाला अगर 100 इंटू 1 है तो यहां पर क्या हो जाएगा, 100 plus 100 into 6।
Hundred into six.
तो यहां पर क्या बोल सकते हैं, 100 का लेवल एनुइटी हो गया, मतलब 100 का मेरा लेवल एनुइटी हो गया और जो 100 है उसका इंक्रीजिंग एनुइटी हो गया, ठीक है। इसको कॉपी करो।
सारा मिश्रा ठीक है, प्रवेश ठाकुर ठीक है, नवनीत रोकाड़े ठीक है। एक और स्ट्रक्चर हो सकता है, अगर मान लो ऐसा रहे 5000, 4800, 4600, 4400, 4200, तो क्या हो रहा है, दो दो से गिर रहा है, तो जितना से गिर रहा है उतना से बढ़ा के लिखेंगे, मतलब
5200.
5200 plus, sorry, 5200 minus 200 into 1, 5200 minus 200 into 5200 minus 200 into 3 and so on. तो लास्ट वाला क्या हो जाएगा, 5200 माइनस 200 इंटू
Five.
5, ठीक है। हाँ, तो अब यहां पर मेरा क्या हो गया, 5200 का मेरा क्या हो गया लेवल, एंड 200 का मेरा क्या हो गया इंक्रीजिंग।
Decreasing.
इंक्रीजिंग हुआ तो इंक्रीजिंग ही ना, लेकिन करेंगे बीच में माइनस, तो जब बीच में प्लस होता है तो मतलब क्या वो इंक्रीजिंग स्ट्रक्चर डिनोट करता है, लेकिन जब बीच में माइनस होता है तो वो डिक्रीजिंग स्ट्रक्चर डिनोट, लेकिन है तो सिंपल इंक्रीज ही ना, डिक्रीज का ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है, समझा? डिक्रीज का भी फॉर्मूला करने का दरकार नहीं है, करेंगे उसको इंक्रीजिंग से ही, बट अगर बीच में माइनस होगा तो वो डिक्रीजिंग डिनोट करेगा। है तो ये सिंपल इंक्रीज ही ना, 200 इंटू 1, 200 इंटू 2, 200 इंटू 3, 200 इंटू 4 एंड सो ऑन। कॉपी कर लो इसको भी।
साहिल जिंदल 200 इंटू वन, दो सौ इंटू दो, दो सौ इंटू तीन, दो सौ इंटू पांच, इंक्रीजिंग ही तो हुआ। माइनस कर रहे हैं बोल के वो डिक्रीजिंग दिख रहा है, लेकिन है तो इंक्रीजिंग ही। ठीक है, अब इस पे क्वेश्चन लिखो, लिखना Alex, Alex receives, Alex receives 600 in year 1, Alex receives 600 in year 1, 580 in year 2, 560 in year 3, and so on and so on until the final payment of 400. Alex receives 600 in year 1, 580 in year 2, 560 in year 3, and so on until the final payment of 400. Full stop. Annual effective rate of interest is 4%. Annual effective rate of interest is 4%. Full stop. Find the present value of these payments at time 0. Find the present value of these payments at time 0. कुछ नहीं बोला है तो अरियर्स मानेंगे। तो अब इसमें देखो पहला पेमेंट क्या बोला, कितने का हो रहा है, तो टाइम 1 पे 600 का, फिर टाइम 2 पे क्या बोला, तो कब तक 400 आएगा वो हम लोग को निकालना पड़ेगा।
Six hundred. Five.
ठीक है, देखो कैसे निकालेंगे।
Eleven.
एपी है बेसिकली, एक टाइप का एपी है। फर्स्ट टर्म मेरा हो गया 600, A plus N minus one into minus twenty is equal to 400 ना। क्लियर? एन टर्म तो ऐसे ही निकालते हैं, यहां से एन निकालो कितना आ रहा है, यहां से एन निकाल के बताओ कितना आ रहा है।
कमेंट बॉक्स में बताइए, 11 आ रहा है क्या?
हाँ।
तो 11 आ गया। अब एकदम ध्यान देना, मतलब यहां पर ये 11 है, इससे ये पता लग गया, ये एक मिसिंग फिगर था, निकाल लिए। अब ऐसे तो होगा नहीं काम अपना, डिक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है तो जितना से गिर रहा है उतना से बढ़ा के लिखेंगे, मतलब कैसे लिखेंगे ध्यान देना।
पढ़ाई।
सिक्स ट्वेंटी का
620 माइनस 20 इंटू 1, 620 माइनस 20 इंटू 2, और लास्ट में क्या आ जाएगा 620 माइनस 20 इंटू 11, है कि नहीं? तो अब इससे फॉर्मूला क्या बनेगा हम लोग का, 620 A 11, level annuity for 11 years minus 20 I A 11, ठीक है। 620 A 11 minus 20 I A 11, क्योंकि 20 का आई ए हो गया ना। सॉल्व कर लीजिए इसको, आपका आंसर आ जाएगा। एट द रेट what
4%।
बोलिए, हाँ 4%। कल सुबह 9 बजे क्लास रख दे रहे हैं, हाँ इनकेस मेट्रो पूछ लेना जाते थे, अगर बंद होगा तो कल घर से कर लेना। एपी से करिए आकाश भौमिक जी, एपी से करिए, हमेशा वही वाला मेथड अप्लाई कीजिए, ठीक है। कितना आ रहा है इसका आंसर?
Minus twenty.
कितना आ रहा है? 444। एक और क्वेश्चन लिखो पहले, एक और क्वेश्चन लिखो पहले, लिखो, स्पेस छोड़ के लिखो। Max receives 300 in year 1, Max receives 300 in year 1, 350 in year 2, 400 in year 3, and so on until the final payment of 800. Max received 300 in year 1, 350 in year 2 and 400 in year 3. एक मिनट, एक minute. Max received 300 in year 1, 350 in year 2, 400 in year 3 and so on until the final payment of 800. Full stop. Interest rate is 4%. Interest rate is 4%. Find the present value at time 0. फिर से रिपीट कर रहा हूं। Max received 300 in year 1, 350 in year 2, 400 in year 3 and so on until the final payment of 800. Interest rate 4%, calculate the present value. करो अब इसको। पहला वाला जो कि वो भी
Five four.
दूसरा वाला को कैसे लिखेंगे? 250 प्लस 50 इंटू 1। कितना आ रहा है सारा इसका आंसर?
ठीक है, ओके।